हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज हम लोग सीखेंगे कुछ नया, कुछ स्पेशल और बारह खड़ी में भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे आप लोग को दो फॉर्म लिखा हुआ मिल रहा होगा फफा फिफी का। हाँ जी, इंग्लिश का फ़र्स्ट फॉर्म और सेकंड फॉर्म। तो हम लोग सबसे ज़्यादा कौन सा फॉर्म यूज़ करते हैं बच्चों? सेकंड फॉर्म। फ़र्स्ट फॉर्म बहुत कम ही यूज़ में आता है। तो जब हम लोग को फरहान लिखना होगा बच्चों तो हम लोग क्या लिखेंगे? F A R H A N, Farhan ये सही होगा। और ये जो ऊपर में भी आपको फ़र्स्ट फॉर्म मिल रहा है, ये भी सही होगा, P H A R H A N. पर सबसे ज़्यादा करेक्ट और सुनने में भी अच्छा लगता है तो वो है F A R H A N, ना कि P H A R H A N. तो कौन सा करेक्ट होता है बच्चों? ये सेकंड फॉर्म वाला फरहान। ये सुनने में भी अच्छा लगता है और इसकी स्पेलिंग भी दूसरी तरह से होती है और ये सेकंड फॉर्म भी होता है, तो आपको ये हमेशा से याद रखना है। अब हम लोग ब की बारह खड़ी पढ़ेंगे। बच्चों, अब हम लोग आ चुके हैं ब के पेज में। अब हम लोग ब, भ और म पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग ब कर लेते हैं। हम लोग पहले ब बा बी बी को हिंदी में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ब बा बी बी बू बू बे बे बो ब बन ब। अब हम लोग इंग्लिश में पढ़ेंगे। बी फॉर ब, बी ए बा, B I B, B double E B, B U बू, बी डबल ओ बू, बी ई बे, बी ए आई बै, बी ओ बो, बी ए यू बो, बी ए एन बन, बी ए एच ब। अब हम लोग भ का पढ़ने वाले हैं बच्चों। इसी तरह से हम लोग भी इसमें हिंदी में सबसे पहले पढ़ेंगे। भ भा भी भी भू भू भे भय भो भौ भन ब। अब हम लोग इंग्लिश में पढ़ेंगे बच्चों। बी एच फॉर भ, बी एच ए भा, बी एच आई भी, बी एच डबल ई भी, बी एच यू भू, बी एच डबल ओ भू, बी एच ई भी। सॉरी बच्चों, भे है, मैंने गलती से भी बोल दिया, इग्नोर करिएगा। बी एच ए आई भय, बी एच ओ भो, बी एच ए यू भव, बी एच ए एन भन, बी एच ए एच भ। अब हम लोग म का पढ़ने वाले हैं बच्चों।
इसी तरह से हम लोग इसमें भी सबसे पहले हिंदी में पढ़ेंगे, उसके बाद फिर इंग्लिश में पढ़ेंगे। म, मा, मी मी, मु मु, मे, मैं, मो, मौ, मन, मह। बच्चों, अब हम लोग इंग्लिश में पढ़ेंगे। एम फॉर म, एम ए मा, एम आई मी, एम डबल ई मी, एम यू मू, एम डबल ओ मू, एम ई मे, एम ए आई मैं, एम ओ मो, एम ए यू मौ, एम ए एन मन, एम ए एच मह। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा बच्चों तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye.